B.Sc 1st year zoology. आज हम पढ़ेंगे FASCIOLA HEPATICA या लिवर फ्लूक की LARVAL STAGE के बारे में। जो प्लेटी, प्लेटी हेलमिन्थेस है उसके सारे एनिमल परजीवी होते हैं, उन्हीं में एक है FASCIOLA HEPATICA या इसको बोलते हैं लिवर फ्लूक। जो लिवर फ्लूक होता है वो दो पोस्ट, दो होस्ट पर अपना जीवन, कहना चाहिए लाइफ साइकिल पूरी करता है। पहला होस्ट होता है वर्टिब्रेट। वर्टिब्रेट में होते हैं बकरी, भेड़, मनुष्य। तो जो FASCIOLA HEPATICA होता है इसका प्रथम होस्ट होता है भेड़ और दूसरा होता है स्नेल जो कि पानी में पाया जाता है। FASCIOLA HEPATICA जो होता है वो एक पत्ती के समान होता है। FASCIOLA HEPATICA की यदि हम LARVAL STAGE के बारे में बात करें तो FASCIOLA HEPATICA की LARVAL STAGE में जैसे कि सबसे पहले होती है मेटासर्केरिया, स्पोरोसिस्ट लार्वा, उसके बाद आती है रेडिया लार्वा और उसके बाद आती है सर्केरिया लार्वा और मेटासर्केरिया लार्वा। आज हम जो LARVAL STAGE पढ़ेंगे उसमें है sporocyst larva, redia larva, cercaria larva, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर साल एग्जाम में ये तीनों ही पूछी जाती हैं। सबसे पहला लार्वा होता है मिरासीडियम लार्वा। मिरासीडियम लार्वा के बाद बनता है स्पोरोसिस्ट लार्वा। स्पोरोसिस्ट लार्वा के बाद बनता है रेडिया लार्वा। रेडिया लार्वा के बाद बनता है सर्केरिया लार्वा और सर्केरिया लार्वा के बाद बनता है मेटासर्केरिया लार्वा। मिरासीडियम जो लार्वा होता है, मिरासीडियम लार्वा बनने के बाद वो अपने दूसरे होस्ट को ढूंढने लगता है। तो मिरासीडियम जो लार्वा है वो पानी में आ जाता है। मिरासीडियम जो लार्वा होता है लगभग 24 घंटे तक जीवित रहता है और यदि उसको अपना दूसरा होस्ट नहीं मिलता है तो वो मर जाता है। पानी में आते ही वो इस तरह ऐसे कुछ खोजता है जैसे उसका कोई सामान गुम गया है। तो इस प्रकार वो मिरासीडियम लार्वा स्नेल के संपर्क में आ जाता है और उसकी एपिथेलियल सेल्स को भेदन करके या उसमें छिद्र करके अंदर पहुंच जाता है। तो मिरासीडियम जब लार्वा ग्रोथ करता है तो उसमें बदल जाता है स्पोरोसिस्ट लार्वा में, जैसे कि आपको ये दिखाई दे रहा है। स्पोरोसिस्ट जो लार्वा होता है उसकी संरचना एक थैले के समान होती है। स्पोरोसिस्ट लार्वा में आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक थैले के समान संरचना होती है। स्पोरोसिस्ट लार्वा में यहाँ पर हमको ओपनिंग प्रोटोनेफ्रिडियम, दो प्रोटोनेफ्रिडिया दिखाई देते हैं जो कि उत्सर्जी तंत्र की तरह कार्य करते हैं। उस, यहाँ पर फ्लेम सेल्स दिखाई देती हैं। इसके बाद हमको यंग रेडिया दिखाई देता है, बहुत सारी जर्म सेल्स दिखाई देती हैं और जैसे ही बढ़ते जाते हैं, जैसे कि यंग रेडिया रहता है, इसका जो स्ट्रक्चर है कुछ हंसिया के जैसा हो जाता है और फिर जैसे ही ग्रोथ करता जाता है तो ओल्डर रेडिया बन जाता है, ये यू शेप का बन जाता है। इसमें एक मस्कुलर लेयर होती है और सबसे ऊपर क्यूटिकल का आवरण चढ़ा रहता है। जैसे कि मिरासीडियम लार्वा होता है उसमें चारों ओर सीलिया पाए जाते हैं, तो जैसे ही ये स्पोरोसिस्ट लार्वा में बदलता है तो इसके सीलिया खत्म हो जाते हैं। और इसमें जैसे कि नेत्र होते हैं और भी अंग होते हैं, तो जैसे ही ये स्पोरोसिस्ट लार्वा में बदलता है तो इसके सारे अंग खत्म हो जाते हैं और फिर ये डिवाइड होकर के जर्म बॉल्स में बदल जाता है। LARVAL STAGE जो होती है इसके बाद कुछ समय बाद जो स्पोरोसिस्ट लार्वा की स्टेज होती है वो बदल जाती है रेडिया लार्वा में। रेडिया लार्वा की यदि हम बात करें, ये है redial larva. Redial larva sporocyst की बॉडी बॉल फट जाने के बाद, स्पोरोसिस्ट की बॉडी बॉल जैसे ही फट जाती है तो ये रेडिया लार्वा में बदल जाता है। रेडिया लार्वा जो होती है ये इसका मतलब दूसरे पोषक में ही होते, जैसे ही रेडिया लार्वा में बदलता है तो ये पोषक की डाइजेस्टिव ग्लैंड में आ जाता है। डाइजेस्टिव ग्लैंड में आने के बाद ये वहाँ से भोजन प्राप्त करता रहता है। इसकी बात करें, सबसे पहले यहाँ पर हमको माउथ दिखाई देता है रेडियल लार्वा में, और उसके नीचे हमको ईसोफेगस और ईसोफेगस से लगे हुए फेरेंजियल ग्लैंड दिखाई देती है। रेडियल लार्वा की जो पहचान होती है, यहाँ पर कॉलर, जो कि हमको स्पोरोसिस्ट लार्वा में नहीं दिखती है, परंतु हमको रेडियल लार्वा में कॉलर दिखाई देती है। कॉलर के जस्ट नीचे हमको दिखाई देती है गट। गट के नीचे हमको बहुत सारी जर्म सेल्स दिखाई देती हैं। प्रोटोनेफ्रिडिया विभाजित होकर के इनकी संख्या कुछ बढ़ जाती है। अब ये स्पोरोसिस्ट लार्वा से जो बनते हैं लगभग पाँच से आठ रेडिया लार्वा बनते हैं। पाँच से आठ रेडिया लार्वा बनने के बाद ये इसमें जो सेल्स होती हैं वो कुछ ख़त्म भी हो जाती हैं। यहाँ पर हमको दोनों ओर फ्लेम सेल न दिखाई करके यहाँ पर बर्थ पोर दिखाई देता है, और यहाँ पर नीचे की जो हमको दिखाई देते हैं वो होते हैं प्रोक्रोस्क्रूकुला। इसके द्वारा ही यहाँ पर नए रेडिया लार्वा बनते हैं और यहाँ पर जर्म सेल्स दिखाई देती हैं, डॉटर रेडिया दिखाई देते हैं, बहुत सारी हमको फ्लेम सेल्स भी दिखाई देती हैं। अब यहाँ पर यदि हम बात करें कॉलर के नीचे हमको गट इंटेस्टाइन दिखाई देती है। अब यहाँ पर जो रेडिया लार्वा है, रेडिया लार्वा से एक बार में करीब एक से बीस सर्केरिया लार्वा बनते हैं। तो ये हुआ स्पोरोसिस्ट लार्वा और ये हुआ रेडिया लार्वा। प्रथम स्टेज थी मिरासीडियम लार्वा, दूसरी स्टेज थी स्पोरोसिस्ट लार्वा और तीसरी स्टेज थी रेडिया लार्वा। चौथी स्टेज होती है सर्केरिया लार्वा, जो कि हम अभी देखेंगे। तो यहाँ तक हमने देखा कि स्पोरोसिस्ट लार्वा और रेडिया लार्वा। यहाँ पर जैसे ही मिरासीडियम लार्वा स्पोरोसिस्ट लार्वा में बदलता है तो इसके सीलिया और आइज, अ, डिसॉल्व या फिर ख़त्म हो जाते हैं। और फिर यहाँ पर क्यूटिकल, यहाँ पर सीलिया ख़त्म होने के बाद यहाँ पर पतली सी क्यूटिकल का आवरण दिखाई देता है और यहाँ पर जगह जगह हमको जर्म्स बॉल दिखाई देती हैं और पीछे की ओर जो यंग रेडिया रहते हैं इनमें फ्लेम सेल्स चिपकाई हुई दिखाई देती हैं। जैसे अभी हमने पढ़ा स्पोरोसिस्ट लार्वा के बारे में, रेडियल लार्वा के बारे में। अब रेडियल लार्वा की जो नेक्स्ट स्टेज आती है cercaria larva. Redia larva growth करके बदल जाता है सर्केरिया लार्वा में। हमने बताया था रेडिया लार्वा से एक से बीस सर्केरिया लार्वा बनते हैं। फिर ये सर्केरिया लार्वा जैसे ही बन जाते हैं ये डाइजेस्टिव ग्लैंड में आ जाते हैं और वहाँ से ये अपना भोजन प्राप्त करते रहते हैं। इनकी यदि हम ये 0.25 मिलीमीटर से 0.35 मिलीमीटर के होते हैं। सर्केरिया लार्वा डाइजेस्टिव ग्लैंड में आने के बाद अपना भोजन प्राप्त करने लगते हैं। इसके बाद यदि हम इसकी संरचना देखें तो सबसे पहले हमें सर्केरिया लार्वा में ऊपर माउथ दिखाई देता है, ये सकर्स का काम करता है और ओरल सकर्स दोनों ओर हमको इसके दोनों ओर देखें तो फ्लेम सेल्स दिखाई देती हैं, मस्कुलर फेरिंग्स दिखाई देता है, मस्कुलर फेरिंग्स के नीचे इसोफेगस दिखाई देता है और जो गट होता है वहाँ का वो दो भागों में बढ़ जाता है जिसे हम सीकम कहते हैं। एसिटाबुलम ये भी दूसरा सकर्स होता है। हम पहले ही बता चुके हैं कि FASCIOLA HEPATICA में दो सकर्स पाए जाते हैं, एक माउथ में और एक एसिटाबुलम के रूप में। यहाँ पर कुछ सिस्टोजेनिक सेल पाई जाती हैं फ्लेम सेल्स के नीचे और जर्म सेल्स और एक्सक्रीटरी वेसाइकल, क्योंकि इसमें अलग से एक्सक्रीजन तंत्र नहीं पाया जाता, यही इसका काम करता है। फिर ये जो सर्केरिया लार्वा होता है जब ये पूर्ण रूप से बन जाते हैं तो फिर ये फुफ्फुस धमनी या पल्मोनरी उसके द्वारा बाहर निकल आते हैं और अपने नेक्स्ट नेक्स्ट पोषक की होस्ट में आ, आ, मतलब यहाँ वहाँ घूमने लगते हैं। फिर इसके बाद जो इसमें सिस्टोजेनिक सेल्स होती हैं ये उस समय जब ये मेटासर्केरिया लार्वा बनता है तो इसके ऊपर सिस्ट का निर्माण करते हैं और कुछ समय तक ये जल में घूमते रहते हैं। फिर इसके बाद जब मेटासर्केरिया लार्वा बन जाता है तो ये वहाँ पानी की पत्तियों के ऊपर चिपक जाते हैं और जैसे ही इसे भेड़ खाती है तो फिर ये अपने फिर पुनः अपने फर्स्ट होस्ट के ऊपर आ जाते हैं। इस प्रकार इनका लाइफ साइकिल चलता रहता है। तो हम कह सकते हैं FASCIOLA HEPATICA की जो LARVAL STAGE होती है वो दो होस्ट पर पूरी होती है। पहला होता है वर्टिब्रेट, दूसरा होता है इनवर्टिब्रेट। भेड़, मनुष्य या कुत्ता हो सकता है और दूसरा होता है स्नेल। तो FASCIOLA HEPATICA की जो होती है वो होती है सीप। तो इस प्रकार आज हमने FASCIOLA HEPATICA की LARVAL STAGE के बारे में पढ़ा।